हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ pomfret Fish Curry और ये मुझे बहुत ही पसंद है, ये मेरा फेवरेट है। वैसे मुझे और मेरे हस्बैंड दोनों को पसंद है। आप में से किस किस ने pomfret Fish Curry बनाया है और खाया है, किसको मेरी तरह पसंद है, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मैं इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। इसे मैंने बंगाली स्टाइल में बनाया है और गर्मा गर्म राइस के साथ इतना लाजवाब लगता है ना, आप लोग ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो देखकर लाइक कमेंट्स किया करो भाई, मैं बहुत मेहनत करती हूँ वीडियो के पीछे, जिससे मुझे मोटिवेशन भी मिलता रहे। तो चलिए बात ना करते हुए काम शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ pomfret Fish दो लिया है, हम दो के लिए बना रहे इसलिए मैंने यहाँ दो लिया है। ये बहुत ही बड़े बड़े हैं। इसे मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया, दो बार धो लिया और बस धोकर इसे हम मैरिनेट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ दूसरी प्लेट में डालकर पानी सारा निकाल कर इस पे फ़िश के ऊपर हल्दी, लाल मिर्च और नमक डाल देंगे और चारों तरफ अच्छे से उलट पलट करके अंदर तक मसाले मैरिनेट कर लेंगे। और मसाले अच्छे से मैरिनेट होने के बाद मैंने इसे 15 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ दिया। और अब हम करेंगे ग्रेवी की तैयारी। तो ग्रेवी की तैयारी करने के लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई गैस पे गरम किया। इसमें 10 से 12 काली मिर्च, चार लौंग और डेढ़ चम्मच धनिया, एक चम्मच, एक छोटी चम्मच जीरा और एक इलायची मैंने डाला। ये मिक्स मसाले, खड़े मसाले थे, उसमें से मैंने चुन के धनिया जीरा निकाला और कुछ सेकंड के लिए भून लिया खुशबू आने तक। इन मसालों को हम लो फ्लेम पर ही भूनेंगे ताकि अच्छे से सोंधा वाला खुशबू आने लगे इनमें से। और इसे मैंने दरदरा ग्राइंड कर लिया क्योंकि ये थोड़ा सा था इसलिए दरदरा ग्राइंड हुआ। और अब हम इसमें डालेंगे पाँच हरी मिर्च, दस से बारह गार्लिक के क्लोव्स और एक टमाटर बड़े साइज़ का। टमाटर को मैंने रफली चॉप कर लिया है ताकि ये अच्छे से ग्राइंड हो जाए। और ये हमारा फ़िश करी का मसाला बनके रेडी है ग्रेवी के लिए। तो इसे अब साइड करते हुए कढ़ाई हम गैस पे रखेंगे और इसमें हम one by fourth cup oil डालेंगे। फ़िश बनाने के लिए सरसों तेल तो मस्ट है और यहाँ मैंने सरसों तेल डालकर गर्म होने दिया अच्छे से। उसके बाद मैंने फ़िश डाल दिया। फ़िश को हम एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर एक तरफ सेकेंगे, फिर दूसरे तरफ पलट कर एक मिनट के लिए सेक लेंगे। जब हल्का कलर ब्राउन होने लगे तो हम इसे निकाल सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं ये कलर इसका चेंज हो चुका है ब्राउन, तो हम इसे निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ एक फ़िश फ्राई करके निकाल लिया और दूसरा भी हम डाल देंगे उसी तरह। इसे भी मैंने दोनों तरफ सेक लिया है गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। और यहाँ देख सकते हैं ये फ़िश का स्किन ही ऊपर से निकल गया है, कोई बात नहीं। और यहाँ मैंने फ़िश फ्राई कर लिया। तो मैंने उसी तेल में मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज फाइन चॉप करके डाल दिया और एक तेज़पत्ता, पंद्रह से सोलह कढ़ी लीव्स डाल दिया है, थोड़ा तोड़ कर डाला मैंने और जो ग्राइंड किया था मैंने मसाला उसे भी मैंने डाल दिया प्याज में ही। जब प्याज गोल्डन कलर हो जाए तब हम मसाले को डालेंगे और थोड़ा सा मैंने मिक्सी जार में पानी डाल दिया, दो चम्मच अप्रॉक्स फिर मसाले में डाल दिए और अब हम इन मसालों को तब तक भुनेंगे जब तक मसाले में से तेल अलग ना दिखने लगे। और इस मसाले को हम मीडियम लो फ्लेम पर ही भूनेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं भूनेंगे। और जब ये मसाले में से तेल अलग दिखने लगा तो अब हम कुछ सूखे मसाले डाल देंगे। तो सूखे मसाले में मैंने ज़्यादा कुछ नहीं यूज़ किया, बस हल्दी, लाल मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है। और आपको कलर थोड़ा इन्हेंस करना है तो कश्मीरी मिर्च भी डाल सकते हैं। और मिक्स करके मैंने थोड़ा सा पानी डाला ताकि जो सूखे मसाले हैं वो एब्जॉर्ब हो जाए मसाले में, भुने हुए मसाले में, प्याज में। और मसाले जब अच्छे से भुन गए हैं तो मैंने ग्रेवी के अकॉर्डिंग पानी डाल दिया। मुझे जितना ग्रेवी रखनी है उतना मैंने पानी डाला, ज़्यादा पानी भी नहीं डालेंगे क्योंकि ग्रेवी पतली अच्छी नहीं लगती है। पानी डालकर मैंने फ़िश भी डाल दिया फ्राई किया हुआ और फिर से मैंने थोड़ा सा कढ़ी लिप्स डाल दिया ऊपर से और इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। और कढ़ाई का ढक्कन ढक देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। तीन से चार मिनट के बाद मैंने ढक्कन हटाया, फिर उसमें एक चम्मच गरम मसाला डाला और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालकर मैंने इसे मिक्स कर लिया। ज़्यादा तो इसे फ़िश को चला नहीं सकते तो बस मैंने इधर उधर थोड़ा हिला लिया कि मिक्स हो जाए अच्छे से और छोलनी से थोड़ा सा ग्रेवी इधर उधर कर दिया ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और फिर से मैंने ढक दिया। बस ये हमारी गर्मा गर्म फ़िश बन के तैयार है। ये दिखने में ही कितना यमी दिख रहा है, किसके किसके मुंह में पानी आ रहा है। और यहाँ मैंने गरम गरम राइस भी बना लिया है, तो राइस के साथ, गर्मा गर्म राइस के साथ इसे हम मछली को सर्व करेंगे। यहाँ राइस हमारी गरम गरम है और फ़िश नॉर्मल टेम्परेचर पर आ गया है, तो मैंने इसे सर्व किया क्योंकि फ़िश गर्मा गर्म नहीं अच्छी लगती है, ये नॉर्मल टेम्परेचर पे ही अच्छी लगती है। और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नए रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.